तो आज के वीडियो में हम यहाँ पर बताने वाले हैं दोस्तों, यहाँ पर जो है कि एक voltage regulator यहाँ पर बनाने वाले हैं और इसमें क्या है कि अच्छा खासा जो है कि इससे आप आउटपुट ले सकते हैं, वो आपको करके दिखाएंगे, ठीक है। इससे बहुत ही बेस्ट है। तो यहाँ पर हम दो यूज कर रहे हैं दोस्तों, एक नहीं, यहाँ पर दो यूज कर रहे हैं, ठीक है। और ये तीन ही कंपोनेंट है यहाँ पर और इतने ही से ये जो है बन जाएगा, ठीक है। जो कि यहाँ पर जिससे हम लोग सप्लाई लेंगे उस पर यहाँ पर लोड नहीं पड़ने वाला, ठीक है। जो भी रहेगा सब यहीं पर रहेगा और इसका आउटपुट भी आपको अच्छा खासा देखने के लिए मिल जाएगा। तो ये हम कौन सा यूज कर रहे हैं, चलिए यहाँ पर डिस्प्ले में आपको नंबर आपको दिख रहा होगा, क्योंकि यहाँ पर ऐसे तो दिखाने से नहीं दिख रहा है दोस्तों। तो दोनों ये सेम ही है, आप इसके बदले में जेड चवालीस भी यूज कर सकते हैं और एक टेन के का यहाँ पर पोटेंशियोमीटर हम यूज कर रहे हैं। तो चलिए यहाँ पर जो है कि डायरेक्ट इसको कर लेते हैं। तो सबसे पहले क्या है दोस्तों, आपको एक अच्छा खासा हीटसिंक होना चाहिए। तो अभी अगर नहीं है तो आप इस तरीक़े से भी कर सकते हैं, किसी भी चीज़ पे ये दिखाने के लिए हमने इसको सामने में लाया है। नहीं है तो भी अगर इस तरीक़े से है, आपको कोई भी ये एक एलुमिनियम का है जो ये दरवाज़ा वगैरह में यूज हुआ जाता है, किया जाता है, तो चलिए इसी पे हम इसको टाइट कर देते हैं, क्योंकि यहाँ पर हीट सिंक बस होना चाहिए, कोई सा भी हीट सिंक हो, अच्छा खासा हीट सिंक होना चाहिए, तभी जो है कि ये अच्छा खासा काम करेगा। इससे आउटपुट आप यहाँ पर जो है कि अच्छा खासा ले सकते हैं। तो इसको चलिए हम यहाँ पर टाइट कर देते हैं। और कनेक्शन का बात करें दोस्तों तो बिल्कुल भी इसका सिंपल कनेक्शन है, तो इसको हम टाइट कर दे रहे हैं। एक चीज़ आपको ध्यान में रखना है दोस्तों, अगर आपके पास हीट सिंक कंपाउंड है तो यहाँ पर आप दे सकते हैं, और नहीं है तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, दे दीजिएगा तो बेस्ट रहेगा। तो चलिए इसको हमने अभी टाइट कर लिया है और चलिए इसका अब इसका कनेक्शन जो है कि शुरू करते हैं। तो ये इसका कंट्रोलर है दोस्तों, तो इसको हम यहाँ पर रख लेते हैं, इसको यहीं पे कनेक्ट कर लेंगे। और अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है दोस्तों तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। खास करके उन भाई लोग का रिक्वेस्ट है यहाँ पर जो नए हैं, क्योंकि यहाँ पर हर तरीके का वीडियो हम देते रहते हैं। सर्किट में देखा जाए तो हर तरीके का यहाँ पर काम आने वाला आपको सर्किट यहाँ पर मिलता रहता है। तो चलिए हम इसको यहाँ पर कनेक्ट कर देते हैं। तो कनेक्ट यहाँ पर बिल्कुल भी सिंपल है। इसको हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, पैरेलल में कर रहे हैं दोस्तों, कोई भी सीरीज वगैरह इस तरीक़े से नहीं करना है, पैरेलल में कर रहे हैं, ठीक है। और ये आपस में अटैच रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है, अलग अलग से भी आपको रहने के लिए इसे कोई ज़रूरी नहीं है। तो चलिए देखिए कुछ इस तरीक़ा से हम इसको कर रहे हैं। और एक चीज़ आपको बता दें दोस्तों, यहाँ पर जब आप इसका वायर जो यूज कीजिएगा, ये आप थोड़ा सा मोटा यूज कीजिएगा, क्योंकि हम यहाँ पर वीडियो बना रहे हैं, आपको मोटा देख करके आपको यहाँ पर वायर जो है कि यूज करना है, पतला यहाँ पर बिल्कुल ही मत कीजिएगा। और ये बीच वाला कनेक्शन यहाँ पर मिलाना है दोस्तों, लेकिन हम नहीं मिला रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर जो हमने इसको टाइट किया है ये ड्रेन का होता है, और ड्रेन जो है कि हीट सिंक से आपस में यहाँ पे कनेक्ट हो गया है, ठीक है। अगर आपका यहाँ पर हीट सिंक कंपाउंड अगर देते हैं तो शायद यहाँ पर कनेक्ट ना हो, बता देना है ये चीज़ दोस्तों, क्योंकि बाद में यहाँ पर दिक्कत हो जाएगा। हीट सिंक कंपाउंड दीजिएगा तो शायद यहाँ पर जो है कि स्क्रू के थ्रू यहाँ पर कनेक्ट ना हो आपस में, तो आपको ये बीच और बीच वाला में आपको कनेक्ट कर देना है ड्रेन टू ड्रेन में, ठीक है। तो हम यहाँ पर कनेक्ट नहीं कर रहे हैं। अब चलिए एक वायर ले ले रहे हैं, ये रेड कलर का वायर है, तो इसको हम यहाँ पे कर देते हैं। बिल्कुल भी सिंपल कनेक्शन है दोस्तों यहाँ पर। आप यहाँ पर आपस में भी कर सकते हैं दोनों को एक साथ, लेकिन क्या है कि हीटिंग वहाँ पर ज़्यादा आएगा, ठीक है। और ऐसे करने से जो है आपका हीटिंग आपको उतना नहीं आएगा। अब ये दो वायर है तो हम दोनों वायर के यहाँ पर जोड़ लेते हैं। ये जो पोटेंशियोमीटर आप देख रहे हैं दोस्तों, तो इसमें हम दो वायर यहाँ पर जोड़ लेते हैं। तो एक जो मेरा ये ब्लू कलर का है और एक ब्लैक कलर का है। चलिए यहाँ पर हमने दोनों वायर को यहाँ पर इस तरीक़ा से, देखिए दोनों वायर को हमने यहाँ पर जोड़ लिया है दोस्तों कुछ इस तरीक़ा से। अब ये दोनों वायर को आपको क्या करना है, यहाँ पे जोड़ देना है कुछ इस तरीक़ा से। ये जो ब्लू वाला वायर हमने इस इस साइड में जोड़ा है तो इसको क्या करेंगे, इस साइड में लेंगे, ठीक है, यानी कि इसके सोर्स पर। अब ये जो बचा ब्लैक वाला, तो ब्लैक वाला हम इसके ड्रेन पे ले लेंगे दोस्तों, ठीक है। तो अभी आप करीब से यहाँ पर देख लीजिए इसका कनेक्शन हमने किस तरीक़ा से किया है, ठीक है, क्योंकि समझाना मेरा काम है दोस्तों। हर वीडियो में हम चाहते हैं कि यहाँ पर अच्छे से अच्छे तरीक़ा से यहाँ पर हम समझा सकें। अब चलिए इसका आउटपुट हम निकालते हैं दोस्तों, और इनपुट कहाँ पे कराएंगे वो भी आपको बता देते हैं। एक ये वाला वायर हम जोड़ लेते हैं दोस्तों, क्योंकि ये इनपुट के लिए होगा, तो इनपुट के लिए हम यहाँ पे कनेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। जस्ट जहाँ पे मेरा ये ब्लू वाला वायर कनेक्ट है तो हम यहीं पे कर लेते हैं कनेक्ट। वहाँ भी कर सकते हैं, यहाँ भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम जो है कि इसको यहीं पे कनेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। जहाँ पे ब्लू वाला वायर हमने कनेक्ट किया है वहीं पे एक यहाँ पर माइनस के लिए कनेक्ट कर दिया है। और प्लस हम कहाँ पे देंगे दोस्तों, तो जैसा कि हमने बताया प्लस इसका जाएगा ड्रेन पर। तो अभी मेरा ड्रेन जो है कि हीट सिंक से यहाँ पर कनेक्ट है, तो हम यहाँ पे हीट सिंक पे ही डायरेक्ट दे देंगे यहाँ पर प्लस, ठीक है, इनपुट में। अब इसका आउटपुट का बात करें दोस्तों, तो ये रहा एक प्लस वायर, ठीक है। तो आउटपुट हम यहाँ पे इसको सोल्ड कर देते हैं। ये रेड कलर का हम ये चिमटा यहाँ पर सोल्ड कर दिया है, जो कि आउटपुट में रहेगा ये। और एक जो ये माइनस का ये निकल रहा है दोस्तों, तो माइनस आपका इनपुट और आउटपुट दोनों यही रहेगा, तो हम यहाँ पे इसको कनेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो अभी आप देख लीजिए यहाँ पे जैसे कि हमने बताया यहाँ से इनपुट देंगे तो इनपुट आउटपुट में यहाँ भी चला जाएगा, ठीक है। यानी कि ये दोनों यहाँ पर आउटपुट के लिए हो गया। थोड़ा सा इसको एडजस्ट कर लेते हैं अच्छे तरीक़ा से। तो चलिए यहाँ पर दोस्तों सप्लाई देते हैं। तो सप्लाई हम यहाँ से पावर सप्लाई से दे रहे हैं। अभी हम यहाँ पे इसको 12 वोल्ट दे रहे हैं, 18 वोल्ट तक आप दे सकते हैं, 18-20 वोल्ट तक आप इसको दे सकते हैं अच्छा खासा यहाँ पर।
अब दो तीन एम्पियर का जितना भी आपको यहाँ पर देना हो दे सकते हैं। तो हम यहाँ पर चलिए अठारह वोल्ट ही इसको दे देते हैं, आप बारह वोल्ट भी दे सकते हैं, क्योंकि हमको यहाँ पर अभी लोड दिखाना है दोस्तों आपको, क्योंकि कोई भी यहाँ पर voltage regulator होता है उसमें लोड देखना बहुत ही ज़रूरी होता है कितने तक क्या हो रहा है, ठीक है। चलिए माइनस हमने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है और ये हीट सिंक पे हम यहाँ पर कनेक्ट कर देते हैं इसका प्लस, ठीक है, जो कि ये ड्रेन के साथ आपस में कनेक्ट हो चुका है। चलिए इसका आउटपुट में एक बॉल लगा रहे हैं, तीन चीज़ यहाँ पर आउटपुट में यहाँ पर आपको चेक करके दिखाएंगे दोस्तों, जो कि अच्छा खासा इसका लोड होगा। तो चलिए हम यहाँ पर एक वायर को जो है कि यहाँ पर लगा देते हैं। इस बॉल में यहाँ पर जो है कि माइनस प्लस नहीं होता है। चलिए इसको अभी हमने लगा दिया है, तो कुछ इस तरीक़ा से रख लेते हैं ताकि यहाँ पर आपको दिखे, ठीक है, क्योंकि ये दूर ना हो, आपको यहाँ पर दिखना चाहिए। चलिए आपको उम्मीद है कि यहाँ पर दिखेगा, ठीक है। चलिए यहाँ से भी बढ़ा के हम देखते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा दोस्तों हमने यहाँ पर मिस्टेक कर दिया, ठीक है, क्योंकि हम यहाँ पर जल्दीबाजी में थे, क्योंकि जो भी था आपको यहाँ पर हम करके दिखा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर हड़बड़ी में थोड़ा सा हम गलती कर दिया दोस्तों। वो क्या है चलिए हटाते हैं। ये ब्लू वाला वायर है, ये जो ब्लैक वाला वायर है ये जाएगा दोस्तों यहाँ पर, इसको थोड़ा सा हमने मिस्टेक कर दिया है। ये ब्लैक वाला वायर यहाँ पर जाएगा, ठीक है, और ये जाएगा यहाँ पर। और ये जो ब्लू वाला वायर है दोस्तों इसको यहाँ से हटा करके यहाँ पे कर लेते हैं। तो अभी हमने इसको लास्ट में कर दिया है दोस्तों, क्योंकि इसको कम में से शुरू कर रहे हैं, ठीक है। तो देखते हैं यहाँ पर कितना तक यहाँ पर जो है कि ये आउटपुट में जो है कि निकाल सकता है। तो अभी देखिए यहाँ पर जो है कि अच्छा खासा यहाँ पर ग्लो कर रहा है। तो चलिए यहाँ पर कुछ थोड़ा सा लोड दे के यहाँ पर देखते हैं, क्योंकि इस बॉल में उतना लोड नहीं होता, ये दस वाट का ही है, उससे ज़्यादा का ये नहीं है। तो इसको चलिए यहाँ पर हम कम करते हैं और यहाँ पर एक मोटर यहाँ पे हम कनेक्ट करते हैं दोस्तों, देखते हैं। और ये मोटर के बारे में आपको बता दें दोस्तों, यहाँ पे क्या है कि इसको हमने खुद से यहाँ पर जो है कि इसका वार्निंग किया है, तो इसका जो है सात सौ पचहत्तर आर पी एम रहता है, लेकिन हमने इसको और भी बढ़ा दिया है दोस्तों, क्योंकि काफ़ी हैवी एम्पियर ये लेता है अभी ये। तो चलिए इसको टेस्ट कर रहे हैं, उसके बाद आपको दिखाएंगे एक चीज़ और भी टेस्ट करके कि उसमें किस तरीक़ा से ये काम करता है। तो थोड़ा सा ये जाम चलता है मोटर दोस्तों, तो इसको थोड़ा सा घुमाना पड़ेगा। अभी देखिए तो अभी देखिए ये मोटर को जो है कि अच्छा खासा जो है कि ये घुमा रहा है और इसके जो जहाँ से हमने इसको इनपुट कराया है दोस्तों, वहाँ पर क्या है कि कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ रहा है, जितना भी लोड है सारा कुछ यहाँ पर है। अब चलिए एक चीज़ सबसे मेन चीज़ यहाँ पर आपको हम दिखा रहे हैं दोस्तों, ये देखिए एक ए, मेरे पास ये कॉयल है जो कि ये काफ़ी हार्ड होता है, ठीक है। तो चलिए इसको हम यहाँ पे कनेक्ट करते हैं कुछ इस तरीक़ा से, ठीक है। इसको हमने यहाँ पे कनेक्ट किया है दोस्तों। अब चलिए यहाँ पर हम बढ़ाते हैं, ठीक है। तो इसको चलिए डायरेक्ट ही हम इसको पूरा फुल ही कर लेते हैं और देखते हैं कि यहाँ पर ये क्या होता है। तो अभी देखिए तुरंत ही हमने इसको फुल किया है और देखते हैं कि क्या ये मतलब इसको मेल्ट कर पाता है कि नहीं ये रांगा को। तो इसको हम यहाँ पर लगा रहे हैं दोस्तों। तो ये आप देख सकते हैं बिल्कुल भी अच्छे तरीक़ा से जो है कि मेल्ट कर रहा है। आपको ऊपर करके हम दिखा दें दोस्तों, ये देखिए, ये देखिए ये नीचे गिर गया। तो आप समझ सकते हैं कि ये कितना मतलब ये एम्पियर जो है कि यहाँ पर आउटपुट अच्छा खासा यहाँ पर दे रहा है दोस्तों। तुरंत भर में जो है कि रांगा को यहाँ पर मेल्ट कर दे रहा है। तो आप जानते हैं कि यहाँ पर एक रांगा को इसको मेल्ट करने के लिए कितना जो है कि यहाँ पर पावर का ज़रूरत होता है। तो चलिए इस तरीक़ा से आप बना सकते हैं। हीट सिंक यहाँ पर अच्छा खासा होना चाहिए। चलिए वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक जरूर से कीजिएगा, चैनल पर जो नए भाई लोग हैं सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।